जय भारत, कैसे हो आप लोग? आ, कल वाली क्लास में हमने डोमेन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस किया है। डोमेन कैसे निकालते हैं वो देख लिया था। तो फटाफट मैं बोल दूं कि कैसे निकालते हैं हम लोग डोमेन। तो जहाँ पे भी रूट के अंदर कोई भी क्वांटिटी अगर होगी, रूट के अंदर कोई भी अगर एक्सप्रेशन होगा, तो इसका जो डोमेन होता है ये एफ ऑफ एक्स के अलावा, मतलब जब रूट होता है तो रूट के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, एफ ऑफ एक्स के बीच में और दूसरा कोई एक्सप्रेशन है तो उसका जो डोमेन है उसके तरह से देख लेंगे हम लोग। लेकिन जब रूट के अंदर होता है तो ये रूट के अंदर की जो क्वांटिटी है वो जो हमेशा क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल जीरो होना चाहिए। ये पहला रूल था। दूसरा रूल क्या था, इसे लॉग के साथ अगर कोई भी एक्सप्रेशन होता है, लॉग के साथ एक्सप्रेशन अगर होता है, यहाँ पे एफ एक्स है और यहाँ पे अगर जी ऑफ एक्स है, तो बहुत सारे बच्चों को लग रहा है कि यहाँ पे जो एफ ऑफ एक्स है पॉजिटिव निगेटिव भी चलेगा, या फिर यहाँ पे जो जी ऑफ एक्स है वो भी निगेटिव चलेगा। तो जो डोमेन था ये हमने लॉग वाले चैप्टर को बहुत ही अच्छे से कवर किया था हमने, और वहाँ पे log x a to the base b अगर ऐसी चीज़ होती है तो उसमें क्या क्या होना चाहिए, ए की वैल्यू और बी की वैल्यू, वो भी हमने अच्छे से रीज़न के साथ बोला था। आप अगर भूल गए होंगे तो उसको एक बार रिवाइज कर लो, या फिर डायरेक्ट है कि एफ एक्स जो होता है वो ग्रेटर देन जीरो होता है and and g of x जो है मतलब बेस जो होता है वो भी ग्रेटर देन जीरो होता है, एंड क्या होना चाहिए, जो बेस है जी ऑफ एक्स ये कभी वन नहीं होना चाहिए। तो ये तीन केसेस के लिए सॉल्व करना पड़ेगा, ये भी अगर याद रखोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है ना। तो f of log f of x to the base g of x है तो इसके चीज पीछे ये चीज़ें होना चाहिए, यहाँ पे भी पॉजिटिव नंबर, यहाँ पे पॉजिटिव नंबर, और यहाँ का जो नंबर है वो वन नहीं होगा, ठीक है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन देख लेते हैं, ये क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, डोमेन निकालने के तरीके अभी हम लोग देखेंगे। आ, बहुत सारे तरीके तो हम लोग डायरेक्ट कैलकुलेशन के हिसाब से जाएंगे, और बहुत सारे तरीकों में क्या करेंगे हम लोग ग्राफिकल मेथड से भी जाएंगे। ग्राफिकल मेथड से बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। तो जहाँ पे जो मेथड सही रहेगी उसमें वो वो मेथड लगाएंगे। तो यहाँ पे पहले तो दो फंक्शन का यहाँ पे सब्ट्रैक्शन लिखा है, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इस वाले फंक्शन का, इस वाले फंक्शन का क्या हो जाएगा कि साइन एक्स जो होना चाहिए वो ग्रेटर देन और इक्वल जीरो होना चाहिए, क्योंकि रूट के अंदर क्वांटिटी है, तो ये वाला पहला वाला लग जाएगा। तो साइन एक्स ग्रेटर देन और इक्वल जीरो कब पॉजिटिव होता है कब निगेटिव होता है, अपने को कोई आइडिया अगर नहीं लग रही है तो मुझे साइन एक्स का अगर आप तो मालूम ही है वैसे, तो साइन एक्स का अगर आप प्लॉट कर लेते हैं तो ये होता है साइन एक्स, है ना, ये ऐसे साइन एक्स होना चाहिए। तो देख लो ये होगा जीरो, ये होगा पाई बाई टू, और ये होगा कौन सा, ये हो जाएगा थ्री पाई बाई टू, नहीं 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 ये तो पाई होगा ना, ओके, तो ये पाई होगा, यहाँ पे कहीं पाई बाई टू आएगा, ये होगा टू पाई और ये होगा थ्री पाई, ठीक है, और यहाँ पे होगा माइनस पाई और ये होगा माइनस टू पाई। और साफ साफ दिख रहा है कि ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे जो साइन एक्स है पॉजिटिव है, और ये वाला जो पोर्शन है उसमें भी साइन एक्स कैसा है, पॉजिटिव है। तो साइन पॉजिटिव कहाँ पे आएगा, जीरो से पाई के बीच में, जीरो को भी क्लोज और पाई को भी क्लोज, क्योंकि यहाँ पे इक्वल्स टू भी लगाया है, या फिर और कहाँ से टू पाई से लेकर थ्री पाई के बीच में। इसका मतलब ये हुआ, अगर मैं इसको जनरलाइज लिखूं, जनरल टर्म में अगर लिख दूं, तो इसका जो सोल्यूशन आ जाए कितना, two n pi, two n pi comma two n plus one pi, बराबर है क्या देख लो, जब एन की वैल्यू कितना रख देंगे, जीरो रख देंगे तो एन कितना होगा, एन जो होगा बिलोंग्स टू इंटीजर होना चाहिए। तो एन की वैल्यू जब जीरो रख दे तो ये हो जाएगा जीरो और ये हो जाएगा पाई। एन की वैल्यू अगर जब हमने वन रख दिया तो ये हो जाएगा टू पाई, ये हो जाएगा थ्री पाई, मतलब ये बराबर चल रहा है। तो ये हो गया किसका solution, sine x greater than और इक्वल जीरो का। अब इसका देख लेते हैं। अब ये इतना सारा सॉल्यूशन निकालने के बजाय मैं डायरेक्ट क्या कर लेता हूँ कि ये इसका जो है इसका डोमेन निकाल लेता हूँ। पहले कितना आएगा, सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर, और साफ साफ दिख रहा है ये कितना आ जाएगा। वैसे सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर को अगर हमने पॉजिटिव कर दिया, पॉजिटिव कर दिया तो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर, इसको भी करना पड़ेगा पॉजिटिव, तो यहाँ से जो सोल्यूशन आ जाएगा एक्स बिलोंग्स टू कैसे आ जाएगा देख लो ये, आ, पहले तो ये साइड चेंज कर लो दो, तो एक्स स्क्वायर माइनस हो जाएगा सिक्सटीन लेस देन और इक्वल्स टू जीरो, और इसका मतलब हो जाएगा कि ये माइनस फोर से लेकर प्लस फोर के बीच में इसका सोल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। तो ये सोल्यूशन और ये सॉल्यूशन इन दोनों का लेना पड़ेगा मुझे एक्चुअली इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे, तो माइनस फोर, माइनस फोर यहीं पे निकाल लेता हूँ मैं। ये कितना है, पाई मतलब कितना होगा थ्री पॉइंट समथिंग, तो फोर कितना आएगा, फोर कहाँ पे आएगा, यहाँ पे कहीं, तो इसका फोर आएगा। ये माइनस पाई मतलब कितना है, थ्री पॉइंट समथिंग है, तो फोर जो आएगा मेरा माइनस फोर ये यहाँ पे कहीं तो आएगा। तो अब ये फोर यहाँ से और ये फोर यहाँ पे, तो मुझे इतने ही वैल्यूज़ को देखना है, इतने ही वैल्यूज़ को देखना है और इंटरसेक्शन लेना है। तो कैसे देखेंगे, तो यहाँ पे देख लो ये माइनस फोर से लेकर यहाँ तक ये जो है पॉजिटिव ग्राफ है, मतलब कितना आ गया सॉल्यूशन मेरा, माइनस फोर से लेकर कहाँ तक जाएगा, माइनस पाई तक। ये होगा इंटरसेक्शन, दोनों भी क्लोज रहेंगे। यूनियन आगे आगे यहाँ पे तो निगेटिव में जा रहा है तो ये तो लेना ही नहीं अपने को, जीरो से लेकर स्टार्ट करेंगे कहाँ तक हम लोग, पाई तक, तो ये हो जाएगा जीरो से लेकर पाई तक, ये होगा हमारा फाइनल सॉल्यूशन, ये होगा आंसर किसका, अपने को इस वाले क्वेश्चन का डोमेन। तो आपको समझ में आ रहा होगा, फटाफट देख लो समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, और खुद से सॉल्व करने की कोशिश कर लो इसको। ओके, कॉस इनवर्स हो गया, box of two x square minus three, ये जो है ये है बॉक्स, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है। तो कॉस इनवर्स लिया है, तो कॉस इनवर्स का मतलब क्या होता है, कॉस इनवर्स का मतलब होता है कि उसका जो कॉस है, वैल्यू जो होगा उसका आर्ग्यूमेंट जो होगा माइनस वन से प्लस वन के बीच में, बराबर है क्या। तो कॉस इनवर्स ऑफ एक्स का भी और साइन इनवर्स ऑफ एक्स का भी सेम ही होता है। साइन इनवर्स ऑफ एक्स अगर आ जाता है तो इसका जो डोमेन होना चाहिए, यहाँ पे जो क्वांटिटी लिखा गया है, यहाँ पे जो क्वांटिटी लिखा गया है वो होना चाहिए माइनस वन से प्लस वन के बीच में, बराबर क्या। ग्राफ भी अगर इसका निकालना है, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ जो था हमने शायद पहले बोल दिया है, आ, फिर भी अब एक बार बोल देता हूँ मैं, ये होता है इसका कॉस इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ, बराबर ना। तो ये कितना माइनस वन से लेकर प्लस वन के बीच में डिफाइन है, और ये होगा पाई बाई टू और ये होगा इसका पाई, मतलब रेंज कितना होगा इसका जीरो से पाई के बीच में होगा, और डोमेन कितना होता है माइनस वन से पाई प्लस वन के बीच में। ये होगा sine inverse cos inverse of x. Sine inverse of x कैसे होता है, ये सिर्फ इतना होगा ऐसा, मतलब ये भी माइनस वन से प्लस वन के बीच में डिफाइन है, यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन, और ये कहाँ पे पाई बाई टू तक जाएगा मैक्सिमम, और मिनिमम कहाँ तक जाएगा, ये हो जाएगा माइनस पाई बाई टू तक।
बराबर है क्या? तो ये होता है साइन इनवर्स ऑफ एक्स। अगर ज़रूरत पड़ती है कहीं पे तो इसको यूज़ करना स्टार्ट कर लो। तो y इक्वल्स साइन इनवर्स और ये हो जाएगा y equals to cos inverse of x, ठीक है। ओके, यहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ती है नहीं पड़ती वो बात नहीं है, लेकिन मैंने ये बोल दिया है कि sine inverse of x cos inverse of x का जो डोमेन कितना था माइनस वन से प्लस वन तक के बीच में, ऐसे याद रखो या फिर ग्राफ याद रखो तो बहुत बेस्ट रहेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो आर्ग्यूमेंट है, ये आर्ग्यूमेंट कितना होना चाहिए, ये आर्ग्यूमेंट होना चाहिए माइनस वन और प्लस वन के बीच में। तो two x square minus three जो होगा, इसका जो बॉक्स है ये होना चाहिए प्लस वन से और माइनस वन के बीच में। तो सीधी सीधी बात है, इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे हम लोग। पहला पार्ट कैसे डिवाइड करेंगे, तो ये two x square minus three, इसका जो बॉक्स है वह कितना माइनस वन से ज़्यादा है, और इधर से ये होगा इन दोनों के बीच में एंड आ जाएगा, और इस साइड से कितना आना चाहिए कि ये two x square minus three, इसका जो बॉक्स होगा ये आ जाना चाहिए लेस देन और इक्वल्स टू वन। ओके, सॉल्व कर लो। अब two x square minus three का जो बॉक्स है ग्रेटर देन और इक्वल्स टू माइनस वन है, तो ये जो वैल्यू आएगा कितना आना चाहिए, two x square minus three greater than equals to जाएगा माइनस वन, सही है ना। और इस साइड से यहाँ से आएगा two x square minus three less than कितना आना चाहिए, टू आ जाना चाहिए, क्योंकि टू से पहले, टू से पहले मतलब वन पॉइंट नाइन नाइन का जो बॉक्स आएगा कितना आएगा, वो भी वन आएगा, और वन की से कम चाहिए अपने को, तो टू नहीं चलेगा, टू से कम होना चाहिए। तो कर लो सॉल्व इसको, कितना आ जाएगा देख लो इधर से, two x square greater than equal हो जाएगा टू, सही है ना, और एक्स स्क्वायर कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा ग्रेटर देन और इक्वल्स टू वन, तो इसका जो सोल्यूशन आ जाएगा ये आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस वन तक, ये क्लोज ये, ये ओपन यूनियन और वन से लेकर इन्फिनिटी तक का। कैसे आ रहा है आपको मालूम है ये, तो एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर ये मैं इधर बोल देता हूँ, जिनको पता नहीं चल रहा है वो गधे बच्चे सुन लो। एक्स स्क्वायर ग्रेटर देन और इक्वल्स टू ये स्क्वायर अगर ऐसा लिखा है तो इसका मतलब इसका जो सोल्यूशन होता है कितना, इस रूट के बाहर, मतलब कितना माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस ए तक, ये क्लोज और ये ओपन और ये, ये से लेकर इन्फिनिटी तक, ये होता है इसका सोल्यूशन। ये होगा पहला केस। दूसरा केस क्या होगा, एक्स स्क्वायर और लेस देन और इक्वल्स टू अगर ये स्क्वायर होता है, मतलब x square less than और इक्वल्स टू ये स्क्वायर होगा, मतलब कितना आना चाहिए, इसका जो सोल्यूशन होगा विद इन रूट, मतलब माइनस ए से लेकर प्लस ए के बीच में आएगा, और यहाँ पे इक्वल्स टू लिखा है तो ये क्लोज होना चाहिए। ऐसा क्यों होना चाहिए, क्योंकि x square minus a square का जब ग्राफ बनाएंगे हम लोग तो ग्राफ कुछ इस टाइप का बनेगा, ये होगा माइनस ए और ये प्लस ए, तो ये से आगे, ए के जब आगे जाएंगे हम लोग, ए के आगे जाएंगे तो ये से लेकर इन्फिनिटी तक ग्राफ पॉजिटिव है, और माइनस ए से पीछे माइनस इन्फिनिटी तक ग्राफ पॉजिटिव है। इसलिए जब ये ग्रेटर देन जीरो होगा, पॉजिटिव होगा, तब जाके ये सोल्यूशन, और निगेटिव, निगेटिव मतलब दोनों के बीच के बीच में क्या होता है कि इसका जो एक्सप्रेशन का जो आंसर होता है निगेटिव आता है, इसलिए इसका आंसर ये आ जाएगा। यहाँ पे कितना था, X square greater than और इक्वल्स टू वन था, मतलब ये पहली वाली केस थी, इसलिए मैंने इसके रूट निकाल दिया और रूट के बाहर चला गया। ओके, ये तो था इसका सोल्यूशन। अब इधर देख लेते हैं ये वाला x square minus three less than और लेस देन टू है, तो ये कितना होना चाहिए, two x square less than हो जाएगा फाइव और एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, लेस देन हो जाएगा फाइव बाई टू। अब ये कौन सा सोल्यूशन सेट होगा, इस टाइप का हो गया, और इस टाइप में कितना आंसर आ जाना चाहिए, इसे एक्स जो होगा belongs to minus five by two इसका रूट से लेकर plus root of five by two, और ये भी ओपन होगा और ये भी ओपन होगा। अब ये सॉल्यूशन है और ये सॉल्यूशन है, और बीच में क्या है, बीच में है एंड। एंड का मतलब कितना होता है, इंटरसेक्शन। एंड क्यों लगा दिया, क्योंकि हमारा जो एक्सप्रेशन है ये माइनस वन से प्लस वन के बीच में ही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि मतलब माइनस वन से कम ही हो, ज़्यादा ही हो और प्लस ये इतना हो, तो माइनस वन से ज़्यादा है, लेकिन कब तक होगा, सिर्फ वन तक होगा, वन के आगे नहीं जाएगा। तो इसका मतलब इन दोनों के बीच में क्या आना चाहिए, एंड लगाना चाहिए। तो माइनस वन से तो ज़्यादा है लेकिन वन से कम भी होना चाहिए, इसलिए दोनों भी कंडीशन मस्ट है, इसलिए यहाँ पे एंड लगा दिया हमने। ओके, अब इन दोनों का एंड का मतलब कितना होता है, इंटरसेक्शन, तो हम लोग ले लेते हैं इसका इंटरसेक्शन। ओके ठीक है, तो इंटरसेक्शन निकालने के लिए पहले तो हम लोग लगाना पड़ेगा इसका नंबर लाइन प्लॉट कर लेते हैं। तो ये है माइनस वन और ये प्लस वन, तो मैं ये इसके आगे वाला सॉल्यूशन और इसके पीछे वाला सॉल्यूशन किसने कवर किया, इसने कवर किया। अब आगे, अब आगे किसका, इस वाले का, इसको my root of five by two कितना, रूट फाइव कितना होगा, रूट फाइव बाई टू मतलब इतना फाइव बाई टू हो जाएगा, two point something, two point something मतलब कितना होगा, आ, नहीं यहाँ टू पॉइंट समथिंग है ना, okay two point something, two point something का रूट कितना आएगा, वन पॉइंट समथिंग। इसका मतलब अगर ये प्लस वन है, ये प्लस वन है, तो इसका जो वैल्यू आएगा कहाँ पे आएगा, यहाँ पे कहीं रहेगा, ये फाइव बाई टू का रूट जो आएगा इसके आगे, और यहाँ पे आएगा minus root five by two, बराबर वन पॉइंट समथिंग आ जाएगा। अब देख लेते हैं इसका जो सॉल्यूशन आना चाहिए ये किसका बीच में है, इन दोनों के बीच में है, बराबर, और ये शायद यहाँ पे क्लोज है, ये वाला भी क्लोज है। तो सॉल्यूशन कितना आ गया, तो सॉल्यूशन कॉमन कितना है, ये वाला इतना पार्ट कॉमन है ना, और इसमें भी इतना पार्ट कॉमन है, तो लिख दो सॉल्यूशन कितना आ जाएगा। आ, ये वाला जो शायद पॉइंट ओपन है minus root five by two से लेकर माइनस वन, ये क्लोज ये ओपन, यूनियन वन से लेकर रूट फाइव बाई टू, ठीक है ना, ये होगा फाइनल आंसर हमारा। समझ में आ रहा है आपको? इनइक्वालिटी है बेसिक, इसलिए मैं फटाफट कर रहा हूँ, अगर नहीं समझ में आ रहा तो बोल दो मुझे, तो थोड़ा सा हम लोग इसको अच्छे से बोल देंगे आगे, ठीक है। X raise to cos inverse of x ऐसा है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे अभी ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है हमारे पास, f of x raise to g of x, अगर ऐसा कोई फंक्शन लिखा गया है तो इसको बोलते हैं हम लोग एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन बोलते हैं। और इसका डोमेन निकालने के लिए इनके एफ ऑफ एक्स के खुद के रिस्ट्रिक्शन जो भी होंगे वो तो उसको सॉल्व करना पड़ेगा, जी ऑफ एक्स के जो खुद के रिस्ट्रिक्शन है वो तो सॉल्व करना पड़ेगा। उसके अलावा, उसके अलावा क्या होना चाहिए कि जो एफ ऑफ एक्स है मतलब बेस जो होगा वो हमेशा ही पॉजिटिव होना चाहिए, निगेटिव बिल्कुल नहीं चलेगा ये, बराबर, निगेटिव नहीं चलेगा। तो एफ ऑफ एक्स क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होगा तब जाके ये एक्सपोनेंशियल बन-, फंक्शन बनेगा। अगर जीरो यहाँ पे इक्वल्स टू भी नहीं आएगा, अगर इक्वल्स टू आएगा तो क्या जीरो का समथिंग पावर जीरो होगा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन नहीं होगा। अगर f of x raise to g of x है तब जाके इसका मतलब ये होगा कि एफ ऑफ एक्स बेस जो होना चाहिए वो हमेशा ही पॉजिटिव होना चाहिए, तब जाके ये फंक्शन एक्सपोनेंशियल होता है। तो यहाँ पे देख लो एक्स कितना होगा फिर हमारा, एक्स होगा ग्रेटर देन जीरो, पहले तो ये बेस वाला जो एक्स है वो ग्रेटर देन जीरो होगा, ये हो गई पहली कंडीशन। अब दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन क्या है कि ये वाला जो फंक्शन है इसके ऊपर ये तो क्या है कि ये, अ, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स है, ऊपर फंक्शन कुछ भी हो सकता है, g of x belongs to R हो सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये इसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। हाँ, बशर्ते कि क्या है कि जी ऑफ एक्स के अंदर कुछ, कुछ रिस्ट्रिक्शन है क्या, जैसे कि यहाँ पे कितना है कॉस इनवर्स ऑफ एक्स है, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स की खुद की रिस्ट्रिक्शन क्या है कि जो एक्स होगा वो माइनस वन से प्लस वन के बीच में होगा, तभी जाके कॉस इनवर्स ऑफ एग्जिस्ट होगा। तो इसका मतलब कॉस इनवर्स ऑफ एक्स के हिसाब से, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स के हिसाब से क्या होना चाहिए कि एक्स जो होगा वो हो जाएगा माइनस वन से प्लस वन के बीच में, ये भी क्लोज और ये भी क्लोज। तो ये वाला, ये, इसका क्या करना पड़ेगा मुझे, इंटरसेक्शन लेना पड़ेगा। तो जीरो से लेकर वन तक के बीच में ये हमारा क्या होगा, इसका डोमेन होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पे लगेगा कि निगेटिव वैल्यू पे भी तो एग्जिस्ट करेगा, तो उसके बारे में सोचना नहीं है अपने को। एक्सपोनेंशियल फंक्शन अगर होगा तो ये कंडीशन होना ज़रूरी है, f of x greater than zero होना ज़रूरी है, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बार एक चीज़ ध्यान रखो, यहाँ पे अगर कुछ भी नहीं बोला गया ना तो ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा ही, ठीक है ना। हाँ, बाय डिफॉल्ट जो होता है ना, यहाँ पे अगर कुछ मेंशन किया गया तो उसके ऊपर सोचने का, लेकिन अगर कुछ भी नहीं लिखा मतलब ये डायरेक्ट डायरेक्ट एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा। तो यहाँ पे तो दिया, दिया ही नहीं है, या फिर हम लोग कैसे कंसिडर कर रहे हैं ये इसके बारे में सोचो नहीं। यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा मतलब एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, बाय डिफॉल्ट जो लिखा जाता है वो स्टैंडर्ड चीज़ें लिखा जाता है, मतलब ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा, ठीक है। Log x minus one to the base four minus x minus sine inverse है टू एक्स माइनस थ्री, ये तो बहुत आसान है, ये वाला आप लोग कर लो, मैं ये वाला कर लेता हूँ, ठीक है ना। तो क्या होगा अब इसमें ये, ये वाला अभी जैसे हमने पहले स्टार्टिंग में बोला था ना कि लॉग एफ ऑफ एक्स और to the base g of x ऐसा हो गया ये अब, तो यहाँ पे भी एक्स माइनस वन है और ये होगा फोर माइनस एक्स। सबसे पहले, सबसे पहले किसके लिए सॉल्व करेंगे, जो एक्स माइनस वन है वो होना चाहिए पॉजिटिव, तो कितना आ गया फिर यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई ग्रेटर देन वन। फिर दूसरा क्या होना चाहिए कि फोर माइनस एक्स जो होगा वो भी होना चाहिए पॉजिटिव, इसका मतलब ये हो गया कि एक्स के लिए कितना होना चाहिए, लेस देन फोर होना चाहिए। एंड लास्ट एक केस था कौन सा, x minus, uh, four minus x जो होना चाहिए वन नहीं होना चाहिए, तो यहाँ से एक्स के लिए कितना नहीं होना चाहिए, वैसे देख लो एक्स के लिए कितना नहीं होना चाहिए, थ्री नहीं होना चाहिए, बराबर ना।
तब जाके इसका आंसर वन नहीं आएगा। तो ये इतने सॉल्यूशंस है, तो इसका जो हम लोग इंटरसेक्शन ले लेंगे तो हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा, इस, इसका डोमेन आ जाएगा। तो यहाँ पे है वन और यहाँ पे कहीं थ्री होगा और यहाँ पे कहीं हमारा फोर होगा। तो पहले तो मैं प्लॉट कर लेता हूँ जो जो चीज़ें हमने बनाया है। तो ये सबसे पहले वन से ज़्यादा नंबर, फिर फोर से कम नंबर्स, और उसमें से भी तीन को हटा देना है। तो ये वाला जो तीन है वो यहाँ से भी हटा दो और यहाँ से भी हटा दो। इंटरसेक्शन में क्या आ जाएगा, इंटरसेक्शन में आ जाएगा वन से लेकर थ्री तक के नंबर, ये ओपन ये ओपन, और थ्री से लेकर फोर तक के नंबर्स, ये सॉल्यूशन आ जाएगा इसका, एक्स बिलोंग्स टू पहले वाले केस का। ठीक है, अब दूसरी वाली केस, दूसरी वाली केस कैसा है, चलो मैं ही कर लेता हूँ इसको भी। आ, ठीक है, तो टू एक्स माइनस थ्री इसका ये ये जो अमाउंट आएगा, ये इसका जो आंसर आना चाहिए कितना आना चाहिए, माइनस वन से प्लस वन के बीच में आना चाहिए। तो माइनस वन से ज़्यादा टू एक्स माइनस थ्री और इसका बॉक्स और लेस देन और इक्वल हो जाएगा वन। ऐसे क्या करेंगे फिर अभी, अब इसको भी वैसे दो तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा, एक बार इसके साथ एक बार इसके साथ। तो फटाफट कर लेता हूँ मैं। तो कितना आएगा देख लो, ये ये होना चाहिए टू एक्स माइनस थ्री, इसका आंसर ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस वन, और इस साइड से कितना आएगा टू एक्स माइनस थ्री, ये होगा लेस देन और इक्वल टू वन। तो इधर से कितना जाएगा, अच्छा इसका बॉक्स है ना, इसका बॉक्स और इसका भी बॉक्स। ठीक है, अब टू एक्स माइनस थ्री का आंसर अगर ग्रेटर देन और इक्वल टू वन है, टू एक्स माइनस थ्री का जो आंसर है ग्रेटर देन और इक्वल टू वन है, तो कितना आएगा फिर ये टू एक्स माइनस थ्री का जो आंसर आना चाहिए ग्रेटर देन और इक्वल टू हो जाएगा माइनस वन। सही है, माइनस वन से आगे जो भी नंबर्स आएंगे उसका जो बॉक्स आएगा हमेशा माइनस वन से ज़्यादा ही आएगा। ओके, और यहाँ पे, यहाँ पे आएगा two x minus three less than two आना चाहिए। माइन टू से जो भी छोटे नंबर होते हैं उसका जो मॉड आता है वो हमेशा ही आ, कितना आता है, वन से कम आता है। तो यहाँ से कितना आ गया, एक्स की वैल्यू जाएगी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू माइनस तीन उधर चला गया तो हो जाएगा plus two, plus two divide by two मतलब हो जाएगा वन। और इस साइड से कितना आ जाएगा, वो यहाँ पे आ जाएगा एक्स लेस देन हो जाएगा फाइव बाई टू। तो कॉमन सोल्यूशन कितना है, वन से ज़्यादा और फाइव बाई टू से कम। तो सोल्यूशन आ जाएगा वन से लेकर फाइव बाई टू तक, ये ओपन और ये होगा क्लोज और एक्स बिलोंग्स टू आ जाएगा इतना। ठीक है, आ, तो ये आ जाएगा इसका आंसर। ये आंसर नहीं वैसे, ये क्या है, ये सेकेंड केस का सोल्यूशन है। अपने को आंसर लाना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसका और इसका इंटरसेक्शन लेना पड़ेगा, इन दो चीज़ों का इंटरसेक्शन। ये कितना है, वन से थ्री, थ्री से फाइव, थ्री से फोर, और वन से लेकर five by two. Five by two कितना होगा वैसे, फाइव बाई टू जो होगा टू पॉइंट समथिंग ना, तो कितना आएगा वन से लेकर फाइव बाई टू। तो इन दोनों का जो इंटरसेक्शन आ जाएगा वो आना चाहिए वन से लेकर फाइव बाई टू, और ये भी ओपन और ये भी ओपन। ठीक है, ऐसा आएगा क्या, देख लो बराबर है क्या सब कुछ।
ठीक है, इतना आंसर आ जाएगा, ये होगा आंसर। ओके, आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने ग्राफिकल मेथड बोला था ना, ग्राफिकल मेथड में ये प्रॉब्लम मतलब बेस्ट सूट करेगा। कैसे? तो इसका जब हम लोग डोमेन निकालना जाएंगे तो लॉग के साथ दिया गया है तो ये तो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, लॉग के साथ जो भी क्वांटिटी है वो होना चाहिए हमेशा पॉजिटिव। और फिर बाद में देखें तो ये रूट के अंदर लिखा है, तो ये रूट के अंदर है, तो इसमें देख लो कि ये अगर रूट अगर पॉजिटिव हो गया ना, रूट तो हमेशा पॉजिटिव होता ही वैसे, उसकी भी दिक्कत नहीं है। रूट पॉजिटिव मतलब लॉग के अंदर जो क्वांटिटी है वो हमेशा पॉजिटिव है, बस क्या होना चाहिए, ये वाली जो चीज़ है वो एग्जिस्ट होना चाहिए। ये एग्जिस्ट अगर हो गया तो ये सब कुछ बराबर ही चल रहा है। तो ये कब एग्जिस्ट होगा, तो ये अंदर जो आएगा कॉस एक्स इसका बॉक्स माइनस साइन एक्स इसका दोनों का बॉक्स, ये होना चाहिए greater than zero, equals to zero भी नहीं चलेगा क्योंकि ये नीचे आ रहा है इसलिए, डिवीजन में है इसलिए। ओके, इसका मतलब कितना होना चाहिए, इसका मतलब ये हो गया कि कॉस एक्स का जो बॉक्स है वो साइन एक्स के बॉक्स से ज़्यादा होना चाहिए। अब यहाँ से थोड़ा सा सेंस मिलेगा अपने को कि कॉस एक्स का जो बॉक्स है उसका जो ग्राफ आएगा साइन एक्स का जो बॉक्स आएगा उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो देख लो फिर यहाँ पे कैसे बनाएंगे, पहले तो ये नंबर लाइन बना लेता हूँ मैं। ओके, ये हो गया नंबर लाइन, इसके ऊपर हम लोग बनाएंगे साइन एक्स, तो ये हो गया साइन एक्स, ठीक है। पीछे भी आ जाओ यहाँ तक, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे करना है इसका बॉक्स एक्स का, आ, किसका ग्राफ बना दूंगा मैं, अब बना दूंगा इसका बॉक्स एक्स। ये तो साइन एक्स हो गया ना, ये हो गया y equals to sine x. अब मुझे क्या करना है, इसका बॉक्स बनाना है। बॉक्स कैसे बनाना है वैसे, तो वर्टिकल जहाँ पे भी वन है ना, जहाँ पे भी वन होगा वहाँ से हमको क्या करना होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन बनाना होता है। तो यहाँ पे वन था तो यहाँ से मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन बना दिया, तो ये बन गया हॉरिजॉन्टल लाइन, और यहाँ पे भी हॉरिजॉन्टल लाइन आ जाएगा। ओके, और यहाँ पे जीरो है तो यहाँ से भी हॉरिजॉन्टल लाइन ये बन गया। तो जहाँ पे भी ये ग्राफ को कट करेगा वहाँ से मुझे क्या करना पड़ेगा, वर्टिकल लाइन खींचना पड़ेगा। तो ये लाइन वर्टिकल हो गई, ये लाइन वर्टिकल है, ये लाइन खींच लिया और ये लाइन खींच लिया, और यहाँ पे भी खींच लेंगे इसे, और इधर भी एक आ जाएगा इसे। अब आगे क्या करना पड़ेगा, आगे करना पड़ेगा ग्राफ को स्कैन। स्कैन करने के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर पॉजिटिव है ग्राफ, अगर कैसा है पॉजिटिव है, आ, मतलब इंक्रीजिंग है, तो पहले वाले पॉइंट को पकड़ के नीचे वाले को खींचना पड़ेगा तोड़ के। तो यहाँ से देख लेते हैं, यहाँ पे ग्राफ इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब यहाँ से तोड़ना पड़ेगा और इसको नीचे लाना पड़ेगा इसे। तो ग्राफ कहाँ तक, यहाँ तक, वर्टिकल लाइन तक जब तक नहीं आती तब तक ये हो गया इसका ग्राफ। फिर यहाँ पे, यहाँ पे देख लिया ग्राफ कैसा है, इस पॉइंट पे कैसा ग्राफ हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब ये पॉइंट तो यहीं पे रहेगा, इसको तो यहाँ से हिलना नहीं है, तो ये पॉइंट तो यहीं पे है, और आगे वाले को यहाँ से तोड़ देंगे और इसको नीचे लेके आएंगे, तो ये क्या होगा, ग्राफ कुछ इस टाइप का बन जाएगा। ये हमने पहले कर लिया है। ओके, अब फिर से ग्राफ डिक्रीजिंग है तो क्या करना पड़ेगा, ये तो पॉइंट यहीं पे रहेगा, तो मुझे जाना पड़ेगा अगले वाले पॉइंट के ऊपर और मुझे यहाँ से तोड़ना पड़ेगा और इसको नीचे लाना पड़ेगा।
तो ग्राफ कहाँ तक, जब तक ये अगली वाली लाइन नहीं आती है तब तक। तो ये ऐसा बन गया। फिर से ग्राफ इंक्रीजिंग है तो यहीं पे रखना, रुकना पड़ेगा मुझे और इसको यहाँ से तोड़ना पड़ेगा और ये सारा जो ग्राफ है उसको नीचे लाना पड़ेगा कब तक, जब तक अगली वाली वर्टिकल लाइन नहीं आती तब तक। तो ये कुछ ग्राफ बन जाएगा किसका, साइन एक्स के बॉक्स का। फिर से यहाँ पे भी देख लो तो ये, ये यहाँ से यहाँ तक ये लाइन कवर हो जाएगी, ये ओपन और ये ओपन, बस काफ़ी है इतना। आपको ये पहले से मालूम होना चाहिए, ये हमने पहले कर लिया है बराबर। अभी तो ग्राफ से ही चल जाएगा सारी चीज़ें, तो ग्राफ वाला जो पोर्शन है ना एक बार रिवाइज करना अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, अब दूसरा ग्राफ निकालते हैं किसका, कॉस एक्स का। तो इसके नीचे लगा देते हैं, तो ये होगा शायद कॉस एक्स, ठीक है, ऐसा काफ़ी है इतना। ओके, तो कॉस एक्स में भी क्या करना पड़ेगा, जहाँ पे भी वर्टिकल लाइन तो वैसे ही यहाँ पे तो ये वन होना चाहिए था, तो यहाँ से एक वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन बना दिया और यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन बना दिया। ओके, और जहाँ पे कट कर गए वहाँ से वर्टिकल लाइन बना दिया, यहाँ से एक वर्टिकल लाइन, यहाँ से वर्टिकल लाइन, यहाँ से वर्टिकल लाइन और यहाँ से एक वर्टिकल लाइन। ओके, अब क्या करेंगे, इधर से एक वर्टिकल लाइन आएगा और यहाँ से भी एक वर्टिकल लाइन आएगा। अब फिर से ग्राफ को स्कैन कर दे जाओ और जहाँ पे ये, ये था, आ, मतलब एक इंक्रीज डिक्रीज है कहाँ पे वो देख लो। तो यहाँ पे ये तो पॉइंट यहाँ पे रहेगा, लेकिन ये इंक्रीज कर रहा है तो ये आगे शिफ्ट हो जाएगा ऐसे यहाँ तक, यहाँ से भी यहाँ तक आ जाएगा ये, फिर ये पॉइंट यहीं पे रहेगा, फिर आ जाएगा ये यहाँ तक, ये पॉइंट यहीं पे, फिर जाएगा ये पूरा यहाँ तक, और ये ओपन और ये ओपन, फिर से यहाँ तक और ये ओपन। ये आपको मालूम है इसलिए मैं फटाफट बना दिया हूँ ना, ठीक है। अब अब क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा ये जो y equals to cos inverse of y equals to cos x है और इसका बॉक्स है, इसका आंसर अब ज़्यादा होना चाहिए इसका साइन एक्स से ज़्यादा होना चाहिए। तो देख लो फिर जीरो से स्टार्ट कर लेते हैं या फिर यहाँ से माइनस पाई बाई टू से स्टार्ट कर लेते हैं। तो माइनस पाई बाई टू से लेकर जीरो के बीच में ये कैसा है, माइनस वन है, यहाँ पे कितना है, जीरो है। तो जीरो से लेकर जीरो माइनस माइनस वन कितना आएगा, प्लस वन आएगा, मतलब ये इंटरवल तो चल जाएगा। तो मतलब कितना, माइनस पाई बाई टू से लेकर आगे कहाँ तक जाना है देख लो, जीरो तक। जीरो पे कितना रहा है, इसमें तो वन है और इसमें जीरो पे कितना है, जीरो है, तो वन माइनस जीरो फिर से वन ही है, तो मतलब पॉसिबल है, आ जाएगा, जीरो भी आ जाएगा। अब जीरो के आगे, जीरो के आगे कितना है, इसमें जीरो है और इसमें कितना है, इसमें भी जीरो है, तो जीरो माइनस जीरो कितना आएगा, जीरो आ जाएगा। और अगर यहाँ पे अगर हमने जीरो ले लिया तो ये तो दोनों क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे ना, यहाँ पे जीरो आ जाएगा, जीरो आ गया मतलब क्या होना चाहिए कि वो उसका कोई सोल्यूशन आएगा नहीं, तो फिर जीरो नहीं आएगा, ये वाला सोल्यूशन नहीं आएगा। तो इसका मतलब पाई बाय टू से लेकर कहाँ तक, जीरो तक आएगा। क्या पाई बाय टू कवर होगा क्या?
Pi by two, pi by two पे यहाँ पे कितना है वैल्यू, माइनस वन है, और ऊपर कितना है वैसे, ऊपर होगा पाई बाय टू पे माइनस वन और यहाँ पे जीरो है। चलो ये पाई बाय टू भी क्लोज हो जाएगा और जीरो पे भी क्लोज आ जाएगा, ठीक है। आगे आगे देख लो, फिर पाई बाय टू तक नहीं, ये तो नेगेटिव है तो नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, तो यही सोल्यूशन आ जाना चाहिए। तो कितना आएगा, two n pi minus pi by two से लेकर टू एन पाई, और एन क्या आना चाहिए, ये भी क्लोज और ये भी क्लोज, और एन क्या होना चाहिए, एन बिलोंग्स टू जेड होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व करेंगे, अगली क्लास में देख लेते हैं।